Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम बात करने वाले हैं Allahabad University में जो ग्रुप सी के आपके एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जा चुके हैं, उनसे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन की जो आप सबको पता होने चाहिए। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि जैसा कि मैंने कल एक वीडियो के द्वारा आपको बताया था कि आज शाम को चार बज के बीस मिनट पे आप यदि चाहें, अगर आपकी कोई क्वेरी हो किसी भी एग्ज़ाम को लेकर, कोई भी पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, तो आप लाइव सेशन में जुड़कर आप पूछ सकते हैं, अपनी कन्फ्यूज़न को दूर कर सकते हैं। यदि जिनको ज़रूरत होगी वो लोग शाम को चार बज के बीस पी एम पे जुड़ सकते हैं। आइए हम इस वीडियो में बात करते हैं। देखिए, जिन लोगों ने भी डाटा एंट्री ऑपरेटर का एग्ज़ाम दिया है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का एग्ज़ाम दिया है, और जिन लोगों ने हिंदी टाइपिंग का जो एग्ज़ाम है अभी हुआ नहीं है उनका होगा, ये वीडियो उनके लिए बहुत ही यूज़फुल है। और देखिए, बात इसमें यह है कि जिन लोगों ने डाटा एंट्री ऑपरेटर का एग्ज़ाम दिया है उनके लिए जो टाइपिंग का है उसको इंग्लिश, उनको इंग्लिश ही करनी है फोर्टी वर्ड पर मिनट की। और जिन लोगों ने जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का दिया है उनके लिए ऑप्शन है या तो हिंदी या तो इंग्लिश, ठीक है। अब बात आती है कि हमारी टाइपिंग स्पीड की, तो डेटा एंट्री ऑपरेटर में आपको फोर्टी वर्ड पर मिनट करना है, जबकि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट में यदि आप इंग्लिश की टाइपिंग करेंगे तो आपको थर्टी वर्ड पर मिनट करना है, यदि हिंदी की करेंगे तो ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट करना है। देखिए, इन्होंने टाइपिंग से रिलेटेड कोई सूचना या कोई डिटेल अपने पूरे नोटिफिकेशन में कहीं पर भी नहीं दिया है। तो आप लोगों को हिंदी अगर टाइपिंग करनी है तो आप लोग मंगल फॉन्ट पे या उसको इन स्क्रिप्ट कह सकते हैं, जो भी आप कहिए वही चीज़ होती है, आप उस पर टाइपिंग कर सकते हैं। और इंग्लिश के लिए तो कोई फॉन्ट है ही नहीं, सब तो एक ही होता है, आप उस पर कर सकते हैं। तो बेहतर होगा कि आप इंग्लिश पे ही प्रैक्टिस करिए, क्योंकि इंग्लिश आप जल्दी भी कर सकते हैं। जिन लोगों ने भी शुरुआत ना करी हो हिंदी की, उनके लिए है। यदि आप उसमें कंफर्ट हैं तो आप हिंदी में भी कर सकते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ ये बताने वाली है कि देखिए, जो डेटा एंट्री ऑपरेटर के कैंडिडेट हैं उन्हें इंग्लिश टाइपिंग तो फोर्टी वर्ड पर मिनट में करनी ही है, और उन्हें नॉलेज होनी चाहिए, knowledge of English and Hindi software. देखिए, इंग्लिश और हिंदी सॉफ्टवेयर की नॉलेज का मतलब है आपको कि आपको हिंदी का भी, आपकी स्पीड हो ना हो, लेकिन आपको हिंदी टाइपिंग के भी बारे में जानकारी होनी चाहिए। मैंने आपको ये चीज़ पहले ही बता रखी थी कि आपकी जो पहले टाइपिंग होती थी कहीं पर भी, किसी भी डिपार्टमेंट में या कहीं भी किसी आयोग से फॉर्म आता था तो मैनुअल होती थी, आपको एक शीट दिया जाता था, उससे देख के आपको टाइपिंग करनी होती थी। पर अब ऐसा है नहीं, आपको सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करा जाता है, आपको उस पर ऊपर डिटेल आपका पूरा पैसेज लिखा रहता है और आपको उसी को देख देख के टाइपिंग करनी रहती है। दूसरी बात, अब हम यहाँ बात करते हैं टाइपिंग के जो टाइमिंग ड्यूरेशन होता है उसके बारे में।
देखिए अलग अलग आयोग के अलग अलग टाइमिंग ड्यूरेशन होते हैं एग्ज़ाम के। अभी फ़िलहाल Allahabad University ने इसके लिए कोई डिटेल नहीं दिया है कि कितने मिनट की आपकी टाइपिंग होगी। देखिए, जितने मिनट की आपकी टाइपिंग होती है, उसके अकॉर्डिंग ही वो आपको वहाँ पे वर्ड प्रोवाइड करते हैं कि आप उतने टाइम में उतना कर लीजिए, ठीक है? तो अगर आपको मैक्सिमम या तो पाँच मिनट, दस मिनट और पंद्रह मिनट, इससे ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा। अभी तक देखिए, जैसे अगर आपने यूपीपी में दिया होगा उत्तर प्रदेश पुलिस में जो आपकी कंप्यूटर ऑपरेटर की फॉर्म आते हैं, उसमें पंद्रह पंद्रह मिनट मिलता है। पंद्रह मिनट आपको इंग्लिश टाइपिंग की मिलती है, वो सबमिट होता है तो फिर आपको उसके बाद पंद्रह मिनट की हिंदी टाइपिंग करनी होती है। तो पैसेज भी उसी के अकॉर्डिंग बनाया गया होता है। तो आप इससे निश्चिंत रहिए, जितना भी होगा आपको पैसेज ऐसा नहीं है कि पाँच मिनट में करना है तो वो आपको बहुत सारे वर्ड्स को देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। जितने आपको टाइमिंग मिलेगी उसी के अकॉर्डिंग आपका पैसेज भी रहता है कि आप इनके स्पीड को क्वालिफाई करते हुए कर सकें, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और बता दूँ, एक्यूरेसी की बात करें तो आप ये मान के चलिए कि आपकी एक्यूरेसी कम से कम आप अपना 98 दीजिए, 98 अगर एक्यूरेसी आएगी तो आप बेहतर करेंगे वहाँ पर, ठीक है। कुछ गलतियाँ तो सबसे होंगी वहाँ पर, ठीक है, तो वो तो कॉमन है, लेकिन इतना होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने मांगा है थर्टी वर्ड पर मिनट, आपने थर्टी वर्ड पर मिनट किया, आपने थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट कर दिया, लेकिन आपकी एक्यूरेसी फिफ्टी परसेंट है, तो आप डिसक्वालीफाई हो गए फिर। मतलब आपको सही सही टाइपिंग करनी है, ऐसा नहीं है कि बस कर दिया है सही हो या गलत, ठीक है। और कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं कि जब हम टाइपिंग करते हैं तो आपको, जैसे आप अभी अपने ऐसे घर घर पे बैठ के प्रैक्टिस करेंगे तो आपको जो वो सॉफ्टवेयर मिलता है उसमें आपके जैसे ही एरर होंगे आपको एक रेड कलर से दिखाई देगा। जैसे हम मान लीजिए कुछ लिखा है, ए लिखा है, आपने ए की जगह जैसे ही बी टाइप कर दिया तो ये ए वाले को तुरंत आपको क्या करेगा, इंडिकेट कर देगा रेड कलर से कि आपने गलत किया है। लेकिन जब आप टाइपिंग देने जाते हैं तो ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है, किसी किसी एग्ज़ाम में होता है और किसी में नहीं होता है, ठीक है। आपने अगर हाई कोर्ट इलाहाबाद का जो आर ओ और ए आर ओ करा होगा उसमें आपने देखा होगा तो उसमें तो आपको कुछ पता ही नहीं चला होगा कि वो क्या है, ठीक है। आपका कंटिन्यू चलता आता है, ना ही उसमें कोई आपको प्रोवाइड किया जाता है कि ग्रीन से सिग्नल दे रहा हो या रेड से, ऐसा कुछ नहीं होता। तो आप लोग एकदम प्रिपेयर रहिए हर तरह की कंडीशन को फेस करने के लिए। तो जो लोग भी टाइपिंग कर रहे हैं वो सभी लोग अच्छे से टाइपिंग करिए। देखिए टाइपिंग क्या होता है, एक बार अगर आपने अपनी स्पीड बना ली है पैंतीस तक की, सब में तीस पैंतीस की, तो आप मान लीजिए कुछ दिन के लिए उसको नहीं भी करते हैं, जब आप दोबारा करेंगे तो ऑटोमेटिक दस दिन पंद्रह दिन के अंदर आपकी टाइपिंग उतनी अच्छी हो जाती है। लेकिन आपको शुरुआत में इतना कर लेना है, ठीक है। तो आपके जो भी एग्ज़ाम होंगे, अभी तो Allahabad University में आपको टाइपिंग देनी होगी और प्लस आपको इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी कट ऑफ जारी कर, आ ही जाएगा कुछ दिन बाद।
तो आपको उसमें देना होगा, के वी एस एग्ज़ाम में देना होगा। उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग से भी जो कंप्यूटर ऑपरेटर की है वो भी आपको वैकेंसी जल्द ही देखने को मिलेगी, उसमें देना। तो टाइपिंग देखिए, आप अगर क्लर्कियल लेवल का फॉर्म भरते हैं तो मैक्सिमम जगह आपको टाइपिंग तो करनी पड़ती है, तो इसलिए आप सब लोग उसको अच्छे से कर लीजिए। तो ये रही सॉफ्टवेयर के बारे में जानकारी कि आपको किसी भी प्रकार का मिल सकता है। और आप जब ऐसे करते हैं तो आपको कुछ जगह ऐसे शो करता है जैसे आप कोई चीज़ लिखते रहेंगे, आ, जैसे मान लो यहाँ ए लिखा है और यहाँ बी लिखा है, आपने ए टाइप कर दिया है नीचे, बी पे आपको जाना है तो पहले से ये ग्रीन दिखाएगा कि अब आपको इसे करना है, ठीक। तो ये आपको ऐसे आपके होम पे दिखता है कि ऐसा हो रहा है, लेकिन ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जो आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उसमें भी आपको ऐसा ही दिखे। और एक बात और है कि यहाँ पर टाइपिंग जो है क्वालिफाइंग नेचर है, मैंने पहले भी बताया था। ये जान लीजिए कि अगर फोर्टी है तो फोर्टी होना भी चाहिए, एक पॉइंट भी कम हुआ तो आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। और जहाँ पे नंबर मिलते हैं वहाँ पे थोड़ा सा बेनिफिट होता है, जैसे आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट में है तो इसमें आपको नंबर मिलते हैं, तो अगर आपकी मान लो थोड़ी बहुत कम भी रह गई तो आपको नंबर आपका कटेगा, आप डिस्क्वालीफाई नहीं होगे। लेकिन इन सब एग्ज़ाम में ऐसा ही होता है, ठीक है। चाहे वो आपका उत्तर प्रदेश पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर का देते हो आप, चाहे अभी Allahabad University का हो जाएगा आपका, के वी एस का, इन सब में जहाँ भी लिखा है क्वालिफाइंग नेचर स्किल टेस्ट का, तो वहाँ पर ऐसे ही चीज़ें आती हैं। तो उम्मीद है आपको ये सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी, आ गई होंगी। और ये हिंदी टाइपिंग के लिए जो कैंडिडेट हैं उनको भी कंप्यूटर टाइपिंग इन इंग्लिश ही करना है, थर्टी वर्ड पर मिनट। और देखिए, और हिंदी भी इनको करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए हिंदी एंड इंग्लिश, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी जहाँ पे और लगा है उनको कोई एक करना है, लेकिन जहाँ पर एंड लगा हुआ है उन्हें दोनों कंपलसरी है करना। तो हिंदी टाइपिंग वाले जो भी कैंडिडेट होंगे उन्हें हिंदी में और प्लस इंग्लिश दोनों में टाइपिंग करनी है। डेटा एंट्री ऑपरेटर वाले कैंडिडेट को इंग्लिश में करनी है। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए ऑप्शन है, आप जिसमें कंफर्टेबल हो, जो अच्छे से कर सकते हैं उसमें करिए। तो इसमें आपको इतनी ही सूचना देनी थी, आप सब लोग इसके लिए प्रिपेयर हो जाइए, क्योंकि टाइपिंग के लिए क्या होता है कि जब भी आपकी टाइपिंग होगी कम से कम आप एक बार स्पीड अपनी बना लीजिए, उसके बाद अगर एग्ज़ाम डेट नहीं भी आती है, अगर आप कुछ दिन ब्रेक कर देंगे, नहीं भी करेंगे, तो भी आप जब स्टार्ट करेंगे करना तो पंद्रह से दस दिन लगेंगे, आपकी स्पीड उतना गेन कर लेंगे आप, ठीक है। तो मेरी तरफ से आप लोगों को यही सजेशन था, जो लोग इसे करना चाहें वो कर सकते हैं, और जो लोग शाम की लाइव सेशन में जुड़ना चाहें वो जुड़ सकते हैं। इस वीडियो में इतनी ही जानकारी देनी थी। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।